Jharokha channel में हम आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं। हमने UPSC, NET, राज्यों की सिविल परीक्षाओं और विभिन्न विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों को ध्यान में रखते हुए हिंदी साहित्य की रचनाओं की व्याख्याओं के वीडियो बनाए हैं। इनका लेखन प्रसिद्ध साहित्यकार और जाने माने अध्यापक श्री राजेंद्र चंद्रकांत राय ने किया है। इस बार हम आपके लिए कवि Suryakant Tripathi Nirala की विख्यात कविता Ram Ki Shakti Pooja का तीसरा भाग लेकर हाजिर हुए हैं। हमने पूरी कविता को छोटे-छोटे अंशों में बांटकर उन्हें पद क्रमांक दे दिए हैं। हमने ऐसा इसलिए किया है ताकि इस लंबी कविता को इत्मीनान के साथ समझा जा सके। इस बार हम पद क्रमांक 11 से लेकर क्रमांक 15 तक की व्याख्या कर रहे हैं। तो आइए प्रस्तुत है पद क्रमांक 11। पहले हम इस पद का पाठ करते हैं।
राम का विषण्णानंद देखते हुए कुछ क्षण हे सखा विभीषण बोले, आज प्रसन्न वदन वह नहीं देखकर, जिसे समग्र वीर वानर भल्लुक विगत श्रम हो पाते जीवन निर्जर। रघुवीर तीर सब वही तूण में है रक्षित, है वही वक्ष रणकुशल हस्त, बल वही अमित, है वही सुमित्रानंदन मेघनाद जितरण, है वही भलपति। वानरेंद्र सुग्रीव प्रमन तारा कुमार भी वही महाबल श्वेत धीर अप्रतिभट वही एक अर्बुद सम महावीर है वही दक्ष सेनानायक है वही समर। फिर कैसे असमय हुआ उदय यह भाव प्रहर, रघुकुल गौरव लघु हुए जा रहे तुम इस क्षण, तुम फेर रहे हो पीठ, हो रहा हो जब जय रण। कितना श्रम हुआ व्यर्थ आया जब मिलन समय, तुम खींच रहे हो हस्त जानकी से निर्दय रावण। रावण लंपट खलकल्मष गताचार, जिसने हित कहते किया मुझे पाद प्रहार, बैठा उपवन में देगा दुख सीता को फिर, कहता रण की जय कथा पारिषद दल से घिर। सुनता वसंत में उपवन में कल कूचित पिक में बना किंतु लंकापति, धिक राघव धिक धिक।
अब ग्यारहवें पद के शब्दार्थ करते हैं। विषण्णानन याने दुखी मुख, निर्जर याने शक्ति संपन्न, तूर्ण याने तरकस, ताराकुमार याने अंगद, अप्रतिभट याने अनुपम वीर, अर्बुद याने दस करोड़, भाव प्रहर याने निराशा भाव का उदय, कलमश याने पाप, गताचार याने आचारहीन। पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा। निराश और उदास श्रीराम से विभीषण का कथन। व्याख्या। श्रीराम के उदासी से भरे हुए मुख को निहारते हुए विभीषण ने उनसे कहा, हे सखा, आज आपका वही प्रसन्नता से सदा ही भरा रहने वाला मुख नहीं दिख रहा है। आपकी उस मुस्कान को देखकर सभी वानर और भालूगण अपनी थकान को भूल जाते हैं। उनमें नई स्फूर्ति और ऊर्जा आ जाया करती है। हे रघुवीर, आपके तर्कस में आज भी वही तीर मौजूद हैं जिनसे आपने अनेक महावीर दुष्टों का संहार किया है। आपकी साहस भरी हुई छाती भी वही है, रण कौशल से युक्त वही हाथ है।
आप में वही अपार बल भी है। युद्धों को सहज ही जीत लेने वाले मेघनाथ को पराजित कर देने वाले वही लक्ष्मण हैं। जामवान है, वानरराज सुग्रीव है, युद्ध स्थल भी वही है। तब ऐसे कुसमय में आप में निराशा का भाव उत्पन्न क्यों हो रहा है? एक अरब योद्धाओं के बल को धारण करने वाले हनुमान जैसे सेनानायक है, तब यह उदासी क्यों? हे रघुकुल गौरव, इस समय आप लघुता का अनुभव न कीजिए। जब विजय होने वाली है, तब युद्ध से विमुख न हो। इस तरह तो आप स्वयं ही अपनी पराजय को स्वीकार किए ले रहे हैं। और वह रावण, वह तो धूर्त, पापी, दुष्ट और आचार भ्रष्ट है। उसने भले की बात कहने पर मुझे अपने पांव की ठोकर मारी थी। वह उपवन में बैठी हुई सीताजी को फिर से और भी ज्यादा दुख पहुंचाएगा। अपने दरबारियों के बीच जाकर अपनी विजयगाथा सुनाएगा। वसंत ऋतु में कोयल की मधुर कूक से गुंजरित होने वाले उपवन में आनंद मनाएगा। और तब भी मैं लंकापति कहलाऊंगा। हे राघव, ये तो मेरे लिए धिक्कार योग्य ही है। पद सुषमा देखिए, पहला इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। वह नहीं देखकर जिसे समग्र वीर वानर। दूसरा इस पंक्ति में वक्रोक्ति अलंकार है। रघुवीर तीर सब वही तूण में है रक्षित, है वही वक्ष रणकुशल हस्त, बल वही अमित। तीसरा इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार है। तुम फेर रहे हो पीठ, हो रहा हो जब जय रण। चौथा इस पंक्ति में उपमा अलंकार है। अप्रतिभट वही एक अर्बुद सम महावीर तथा सुनता वसंत में उपवन में कल कूजित पिक। पांचवा तत्सम सामासिक शैली का प्रयोग किया गया है। छठवां पद में हाथ खींच लेना मुहावरे का प्रयोग हुआ है। तुम खींच रहे हो हस्त जानकी से निर्दय। अब पद में करुण और वीर रस है। पद में माधुर्य और ओज गुण है। पद की विशेषता विभीषण ने विपत्ति के समय एक सच्चे मित्र की भूमिका निभाई है।
पद क्रमांक बारह, सब सभा रही निस्तब्ध राम के स्तिमित नयन छोड़ते हुए शीतल प्रकाश देखते विमन जैसे ओजस्वी शब्दों का जो था प्रभाव उससे न इन्हें कुछ चाव न कोई दुराव, ज्यों हो वे शब्द मात्र मैत्री की समनुरक्ति, पर जहां गहन भाव के ग्रहण की नहीं शक्ति।
अब पद के शब्दार्थ करते हैं। विमन याने अनमने, दुराव याने छिपाव। पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा, श्री राम तब भी उदास ही रहे। इस पर कवि का कथन व्याख्या करते हैं। विभीषण का कथन पूरा होने पर सभा निस्तब्ध ही रही आई। राम के अधखुले नयन शीतल प्रकाश के साथ उन्मन भाव से निहारते रहे। विभीषण ने यद्यपि उत्साह जगाने वाले ओजस्वी शब्दों का प्रयोग किया था, परंतु श्री राम को न तो उनमें रुचि ही पैदा हुई और न ही उनसे किसी प्रकार शोभ हुआ। मानो मित्रता प्रकट करने वाले वे मात्र छूछे शब्द रहे हों, बिल्कुल अर्थहीन, जैसे उनमें हृदय को स्पर्श और झंकृत करने की क्षमता ही न थी। अब पद सौंदर्य देखिए। पहला इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार है। छोड़ते हुए शीतल प्रकाश देखते विमन।
दूसरा इस पंक्ति में विशेषोक्ति अलंकार है। उससे नहीं कुछ चाव, न कोई दुराव। तीसरा इस पंक्ति में उपमा अलंकार है। जो हो वे शब्द मात्र मैत्री की समनुरक्ति, पद की विशेषता इस पद में सच्ची मित्रता का भाव है। श्री राम की निराशा जारी है।
पद क्रमांक तेरह, कुछ क्षण तक रहकर मौन सहज निज कोमल स्वर बोले, रघुमणि मित्रवर विजय होगी न समर, यह नहीं रहा नरवानर का राक्षस से रण। उतरी पा महाशक्ति रावण से आमंत्रण, अन्याय जिधर है उधर शक्ति। कहते छल छल हो गए नयन, कुछ बूंद पुनः ढल के द्रग जल रुक गया कंठ। चमका लक्ष्मण तेजा प्रचंड धस गया धरा में कपि गहे युग पद मसक दंड स्थिर जाम्बवान। समझते हुए ज्यों सकल भाव व्याकुल सुग्रीव हुआ उर में ज्यों विषम घाव। निश्चित सा करते हुए विभीषण कार्यक्रम मौन में रहा यो स्पंदित वातावरण विषम। निज सहज रूप में संयत हो जानकी प्राण बोले, आया न समझ में यह दैवी विधान। रावण अधर्मरत भी अपना मैं हुआ अपर, यह रहा शक्ति का खेल समर। शंकर शंकर करता मैं योजित बार बार शर निकर निशित हो सकती जिनसे यह संस्कृति संपूर्ण विजित। जो तेजा पुंज सृष्टि की रक्षा का विचार है जिसमें निहित पतन घातक संस्कृति अपार।
पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में विभीषण के वचनों की प्रतिक्रिया में श्री राम के भावों का चित्रण किया गया है। व्याख्या श्री राम ने कहा कि विभीषण अब युद्ध में हमारी विजय नहीं होगी। यह अब मनुष्यों और वानरों के द्वारा किया जा रहा युद्ध नहीं रह गया है। रावण का आमंत्रण पाकर स्वयं महाशक्ति ही उसकी सहायता करने पहुँच गई है। जिस तरफ़ अन्याय है, उसी तरफ़ शक्ति हो गई है। ऐसा कहते समय श्री राम की आँखों में आँसू छलक आए। उनका गला अवरुद्ध हो गया। वे उसके आगे कुछ न बोल सके। श्री राम की इस कातर दशा को देखकर लक्ष्मण अपने प्रचंड तेज से चमकने लगे। हनुमान ने उनके चरणों को और भी ज़ोर से गह लिया और स्वयं धरती में जरा धन से गए। पुष्ट भुजाधारी जामवान तो स्तंभित ही रह गए। इस मनोभाव को समझ सकने वाले सुग्रीव तो ऐसे व्याकुल हो गए मानो उन्हें कोई भयानक घावा लगा हो। विभीषण आगे का कार्यक्रम तय करते हुए प्रतीत हुए। इस तरह समूचा वातावरण ही अपने मौन रूप में स्पंदित हो उठा। मौन रहकर भी वे सब कुछ न कुछ कह ही रहे थे। तब श्री राम ने अपने को संयत करते हुए स्वाभाविक रूप में कहा, यह ईश्वरीय विधान तो मेरी समझ में ही नहीं आया। रावण धर्मी होकर भी उनका और मैं धर्म में लीन होकर भी पराया। यह युद्ध महाशक्ति की क्रीड़ा बन गया है। हे शंकर, अब तुम ही हमारी रक्षा करो। मैं स्थान पर चढ़ाए गए बाणों का बार बार संधान करता हूँ, जिनसे पूरे संसार को ही जीता जा सकता है, जो तेज के समूह है, जिनमें सृष्टि की रक्षा का भाव निहित है, उद्धार करने वाली संस्कृति निहित है।
पद सुषमा देखिए, पहला इस पंक्ति में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अन्याय जिधर है उधर शक्ति कहते छल छल। और इसमें भी कर्ता मैं योजित बार बार शर निकर निशित। दूसरा इस पंक्ति में उपमा अलंकार है। फिर जाम्बवान समझते हुए ज्यो सकल भाव। तीसरा इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार है। रावण अधर्मरत भी अपना मैं हुआ पर। पद की विशेषता इस पद में श्री राम के अंतर्द्वंद्व का चित्रण किया गया है।
पद क्रमांक चौदह शत शुद्धि बोध सूक्ष्माति सूक्ष्म मन का विवेक जिनमें है शास्त्र धर्म का धृत पूर्णाभिषेक जो हुए प्रजापतियों से संयम से रक्षित। वे शर हो गए आज रण में श्रीहत खंडित अदेखा है महाशक्ति रावण को लिए अंक लांछन को ले जैसे शशांक नभ में अशंक हत मंत्रपूत शर संवृत करती बार बार निष्फल होते लक्ष्य पर क्षिप्रवार पर वार। विचलित लख कपिदल क्रुद्ध युद्ध को मैं ज्यो ज्यो झक झक झलकती वहनी वामा के द्रग त्यों त्यों पश्चात देखने लगी मुझे बंध गए हस्त फिर खींचा ननु मुक्त ज्यो बंधा मैं हुआ त्रस्त।
पद में आए कठिन शब्दों के शब्दार्थ करते हैं। संवृत यानी तोड़ना, वामा यानी नारी पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा, इस पद में विभीषण के प्रति श्री राम का उत्तर प्रस्तुत किया गया है। व्याख्या करते हैं, श्री राम ने कहा, हे विभीषण, जिसमें पूरी तरह से शुद्ध ज्ञान है, सूक्ष्मतम मन का विवेक है, जो अपने शास्त्र धर्म का पूरी तरह से अभिषिक्त रूप है, जो प्रजापतियों के संयम के द्वारा रक्षित है, वे ही बाण आज रण में अपना सौंदर्य और गर्व खो बैठे। मैंने देखा कि महाशक्ति स्वयं ही रावण को अपनी गोद में लेकर बैठी है, जैसे कि चंद्रमा बिना लज्जित हुए लांछन को लेकर आकाश में विचरता रहता है। मंत्रों से पावन बाणों को वे हर बार तोड़ देती थी। मैं बार बार लक्ष्य पर प्रहार करता, परंतु हर बार मेरे संधान निरर्थक हो रहे थे। मैं रण क्षेत्र में वानर दलों को विचलित होता हुआ देखकर जितना ज्यादा क्रुद्ध होकर युद्ध करता था, उतना ही ज्यादा उस महाशक्ति की आँखों से अग्नि निकलती थी। फिर वे मेरी ओर देखने लग गई, तब तो मेरे दोनों हाथ जड़ ही हो गए। मुझसे मेरे ही धनुष की डोर तक नहीं खींची जा सकी। मैं मुक्त होकर भी बंध गया। इसी कारण मैं दुखी हो गया हूं, परेशान हो गया हूं। अब पद सुषमा देखिए, पहला इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है, शत शुद्धि बोध, सूक्ष्माति सूक्ष्म मन का विवेक। दूसरा इन पंक्तियों में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, हत मंत्रपूत शर संवृत करती बार बार, निष्फल होते लक्ष्य पर क्षिप्र वार पर वार। विचलित लक कपिदल क्रुद्ध, युद्ध को मैं ज्यो ज्यो झक झक झलक वाहनी वामा के दृग त्यों त्यों।
तीसरा इस पंक्ति में उपमा अलंकार है। लांछन को ले जैसे शशांक नभ में अशंक। चौथा इस पंक्ति में विभावना अलंकार है। पश्चात देखने लगी मुझे बंद गए हस्त। पद की विशेषता इस पद में बंगला संस्कृति की कालीन महत्ता का प्रभाव है।
पद क्रमांक पंद्रह कह हुए भानुकुल भूषण वहां मौन क्षण भर बोले विश्वस्त कंठ से जाम्बवान रघुवर, विचलित होने का नहीं देखता मैं कारण, हे पुरुष सिंह तुम भी यह शक्ति करो धारण, आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राणों पर। रावण अशुद्ध होकर भी यदि कर सकता त्रस्त तो निश्चय तुम हो सिद्ध करोगे उसे ध्वस्त। शक्ति की करो मौलिक कल्पना, करो पूजन, छोड़ दो समर जब तक न सिद्धि हो। रघुनंदन आ तब तक लक्ष्मण है महावाहिनी के नायक, मध्य भाग में अंगद, दक्षिण श्वेत सहायक। मैं भल सैन्य है वाम पार्श्व में हनुमान, नल, नील और छोटे कपिगण उनके प्रधान। सुग्रीव, विभीषण अन्य यथुपति यथासमय आएंगे रक्षा हेतु जहां भी होगा भय।
पद में आए कठिन शब्दों के शब्दार्थ करते हैं। वरो याने प्राप्त करो, पद का संदर्भ पूर्वानुसार ही होगा। प्रसंग इस तरह होगा। इस पद में जाम्बवान के द्वारा श्री राम को भी शक्ति पूजा करने का सुझाव दिया गया है। अब व्याख्या करते हैं। इतना कहकर श्री राम क्षण भर के लिए मौन हो गए। तब जाम्बवान ने उनसे विश्वासपूर्वक कहा, मेरी समझ से तो ऐसा कोई भी कारण नहीं है जिसके कारण आप विचलित हो जाएं। हे सिंह समान पुरुष, आप भी इस शक्ति को धारण कीजिए। उपासना का उत्तर अपनी दृढ़ उपासना दीजिए। अपनी शक्ति को संयत करके उस शक्ति पर विजय पाइए। यदि दुराचारी होकर भी रावण शक्ति को अपने वश में कर आपको विचलित कर सकता है तो आप तो वह है जो शक्ति को अपने वश में करके रावण का नाश ही कर देंगे। आप महाशक्ति की नए सिरे से कल्पना कीजिए, आराधना कीजिए। जब तक आप शक्ति को सिद्ध न कर लें तब तक युद्ध से विरत ही रहें। आपकी अनुपस्थिति में श्री लक्ष्मण सेनापति होंगे। वे सेना के मध्य भाग में रहेंगे। श्वेतांग अंगद दाहिने भाग में रहकर उनकी सहायता करेंगे। मैं भालुओं का नेतृत्व करूंगा, बाईं ओर हनुमान रहेंगे। जहां पर कोई कमजोरी या आशंका दिखाई देगी वहां पर नल, नील और अन्य वानर दल रहेंगे तथा सुग्रीव और विभीषण भी वहां तुरंत पहुंच जाया करेंगे। अब पद लालित्य देखिए। पहला, इस पंक्ति में रूपक अलंकार है, हे पुरुष सिंह तुम भी यह शक्ति करो धारण। दूसरा, इस पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है, शक्ति की करो मौलिक कल्पना, करो पूजन। पद की विशेषता इस पद में बताया गया है कि तामसी शक्ति और प्रवृत्ति की तुलना में सात्विक शक्ति और प्रवृत्ति ही श्रेष्ठ होती है। तो यह था Ram Ki Shakti Pooja कविता के ग्यारहवें पद से पंद्रहवें पद तक की व्याख्या वाला तीसरा भाग। कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।